आशा जी, बीते दिन से आप ऐसा समझ रही थी आशा जी कि बच्ची के साथ बलात्कार हुआ है, रेप हुआ है, ये आप खुलकर कह रही थी, लेकिन अब पीएम रिपोर्ट में आया है ना अब ये नई गवाह जो कि सबसे बड़ी चश्मदीद मानी जाएगी क्योंकि उसकी दोस्त थी, बाकायदा oyo rooms में उनके सिग्नेचर्स हैं, उनके नाम हैं, उनके सिग्नेचर्स हैं, उनका मोबाइल नंबर है, इन्होंने रूम बुक किया था, वहां पार्टी हुई थी, वहां से वो निकली थी।
वो लड़की,
देखिए ये सच तो कोई नहीं बदल सकता, वहां पार्टी से साथ ही निकली थी स्कूटी पर आगे पीछे, पहले उसने ड्राइव किया, सब फुटेज है, लड़ाई हुई कि नहीं गाड़ी मैं चलाऊंगी मैं चलाऊंगी, वहां से ये मामला आगे बढ़ा है। आज इतना कुछ जानने के बाद आप क्या कहेंगी आशा जी?
देखिए, जो लड़की कह रही है कि आप कह रही हैं कि होटल में, चाहे जो होटल वाला वो भी मैंने न्यूज, मैं भी पूरे न्यूज देख रही हूँ, लेकिन जो बच्ची को मैं ब्लेम नहीं कर रही हूँ, जितनी बच्ची वो दुनिया में नहीं है उसके लिए मोह है उतना ही इसके लिए भी है। लेकिन कुछ बातें इसकी डाउट कर रही है कि ये बच्ची को, बच्ची अपने से नहीं बोल रही है। जैसे बच्ची कह रही है कि मुझे नहीं पता कि वो क्या कर रहे थे, शीशा बंद था, तो फिर बच्ची को कैसे पता था कि वो 5 लोग अंदर थे? तो कोई कोई बात इसकी डाउट पे जा रही है। जैसे बच्ची एकदम पलट के उस पे ब्लेम कर रही है कि बहुत ड्रिंक करी हुई थी, सारे दोस्त उसके थे, हम नहीं जानते थे। तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा डाउट मेरे को हो रहा है। हालांकि मैं बच्ची डरी हुई है, पुलिस को नहीं फोन करी, इसमें मैं कुछ नहीं कहूंगी क्योंकि हो सकता है कि वो डर गई हो, लेकिन घर में जाके रात को नहीं बताती, सुबह दिन में अपने घर में बताती, अपने माँ बाप से बताती, उसके माँ बाप को पता चलता है। ये भी कोई विषय नहीं है, नहीं बताई। लेकिन जो एक दो बात वो कर रही है सीधे उस बच्ची पे ब्लेम कर रही है, ये मुझे डाउट लग रही है।
ठीक है, ठीक है,
वो कह रही है कि मुझे नहीं पता कि वो अंदर क्या कर रहे थे, शीशा था, तो उस बच्ची को फिर पता कैसे चला कि वो जानबूझ के कर रहे हैं, वो 5 हैं या क्या कर रहे हैं? तो यहाँ पे मुझे डाउट हो रहा है।
ठीक है। बरखा जी, बरखा जी आप कैसे देख रही हैं?
दूसरी बात सुनिए,
ठीक है, पूरा कर लीजिए आशा जी। हाँ हाँ,
दूसरी बात यह है कि उन सबों ने आगे पीछे की जान के की, तो उन्होंने जब पता चला तो वो जानबूझ के आगे पीछे की कि मैंने निकल जा, तो नहीं निकला, तो वो फिर निकले क्यों नहीं, क्यों उस पे जानबूझ के चलाए? तो यहाँ भी यह है कि ये साजिश थी, या उस लड़की को जानते थे या इस लड़की को जानते थे, जानबूझ के उसको खत्म कर दिया कि सबूत खत्म हो जाएगा।
ठीक,
तो बात यहाँ होती है कि एक बच्ची की जान गई है, चाहे इस पार्टी, वो हमें किसी पार्टी से मतलब नहीं है, हमें ये है कि ये बच्ची की जान गई है, इसके साथ जो पुलिस की लापरवाही सामने आई है इस पे जांच होनी चाहिए और बच्ची को इंसाफ मिलना चाहिए, क्योंकि ये एक एक्सीडेंट नहीं है।
बिल्कुल ठीक है,
बच्ची के साथ जो घसीट के 8 किलोमीटर, अरे 12 किलोमीटर दूर ले जाया गया है, तो ये कोई बर्बरता से कम नहीं है, उसको इंसाफ मिलना चाहिए।
ठीक है,
बाकी तो हम हर केस पे पॉलिटिक्स होती है, अपने सफाई देंगे, अपनी सफाई देंगे।
बिल्कुल आशा जी,
तो मैं अंजना मैडम आपसे हाथ जोड़ के मैं ये कहती हूँ कि इस केस में कुछ तो है जो सामने नहीं आ रहा है। मान लीजिए नहीं उसके साथ रेप नहीं हुआ है, लेकिन एक एक्सीडेंट भी नहीं है। इस पे पूरी तरह से जांच होनी चाहिए और उस परिवार को इंसाफ मिलना चाहिए।
ठीक है, ठीक।